छक्रवात को लेकर क्यालट कई राज्जों पर मन्डराय खत्रा एक तिरफ देश भर के राज्जों में मौसम का हाल बदला-बदला नजर आ रहा है मई के महिने में जहां चिलचिलाती गर्मी लोगों को परेशान करती है तो वहीं लोगों को मौसम ने राहती है लेकिन इस बीच मौसम विभाग ने तूफान को लेकर अलर्ट जारी किया है क्योंकि एक भ्यांकर चक्रवात आने वाला है जो बड़ी तबाही मचा सकता है इस चक्रवात का नाम है साइकलोन मोचा बताय जा रहा है कि बंगाल के दक्षणी पूर्वी में एक लोव प्रेशर एरिया डेवलप हो रहा है जिसके तूफान में बदलने की संभावना है मौसम विभाग ने कहा है कि ये साइकलोन सर्कुलेशन 6 मई को भी बन सकता है जो कि 11 मई तक सक्रिय तूफान में बदल सकता है अगर ऐसा हुआ तो निश्चित तौर पर ये चक्रवात शक्तिशाली होगा जानकारी के मुताबिक भारत्य मौसम विभाग यानी IMD ने इसे लेकर अलर्ट जारी कर दिया है अभी इस चक्रवाती तूफान के रास्ते के बारे में जानकारी नहीं है इसके बावजूद एक्सपर्ट मान रहे हैं कि ये तूफान तबाही मचा सकता है ये 2022 माई चक्रवाती तूफान असानी जैसा हो सकता है इस साइकलोन का सर सबसे जादा पस्षिम बंगाल और ओडिसा के तट्यों पर देखा जाएगा जिस से निपटने के लिए ओडिसा सरकार ने अभी से तैयारियां शुरू कर दी हैं CM नवीन पटनायक ने भी इस बारे में मीटिंग की है और सारे अधिकारियों को अलर्ट पर रहने के लिए भी कह दिया है तो वहीं IMD के अलर्ट के मताबिक दक्षिन पूर्वी बंगाल की खाड़ी पर 6 मई को चक्रवाद डवलप हो सकता है 7 मई को यहां हवा के कम दबाव का छित्र बनेगा 8 मई को यहां उत्तर दिशा में मध्यम बंगाल की खाड़ी की तरफ बढ़ते हो ए चक्रवाद तूफान में बदल सकता है यह चक्रवाद तूफान के रास थे और उसकी तिर्वता की बारे में जादा जानकारी 7 मई को ही पता चल पाएंगी इसको लेकर अरगले 5 दिनों के लिए अलर्ट जारी कर दिया है। जिसका असर 11 माई को भारत समेत कई देशों में नजर आएगा। और इस दोरान भारे बारिश होगी और तेज हवाएं चलेंगी। सुरक्षित जगाहों पर पहुंच जाएं। टूरिजम, शिपिंग और अन्यकति विद्यों को 8 से 11 माई तक रेगुलेट करने की उन्हें सला दी गई है। अभी के लिए फ्लाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए One India Hindi। झाले के लिए बने तक रेखते रहिए One India Hindi। झाले के लिए Two खबरों में गजाएं। झाले के लिए Two खबरों में पर अन्यकति घगाएं। झाल झाल